स्वागत है आप सभी का पोषण ट्रैकर हेल्पलाइन में। सो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि पोषण ट्रैकर पे आप सभी को गर्भवती महिलाओं का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। आप लोग किसी भी लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन पोषण ट्रैकर पे कर रहे हैं तो उसके बाद आपका लाभार्थी शो नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे आप सभी लोग पोषण ट्रैकर में किसी भी लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करते हैं, तो यहाँ पे हम लोग अभी गर्भवती महिला का रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करने से पहले अपनी पोषण ट्रैकर का डाटा क्लीन कर लेना है। बहुत लोगों के साथ इस प्रकार की दिक्कत हो रही है, तो आपको किस प्रकार से करना है तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आप सभी लोग अपना पोषण ट्रैकर का डाटा क्लीन कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको आना है पोषण ट्रैकर पे, इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको पोषण ट्रैकर का ऐप दिखाई दे रहा है, आपको इसको हल्का सा प्रेस करना है, यानी आप लोग इसको हल्का सा क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको ऊपर इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आपके फ़ोन में अलग ऑप्शन भी आ सकता है। तो आपको ऊपर एक छोटा सा राउंड दिखाई दे रहा है, यानी आइकन दिखाई दे रहा है, तो आप लोग इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे। आपके फ़ोन पे ये ऑप्शन कहीं पे भी आ सकता है। तो मेरे फ़ोन में आपको इस तरह से आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं। आप लोग इसको क्लिक करेंगे और उसके बाद आप सभी को इस तरह के यहाँ पे ऑप्शन आएंगे, काफ़ी ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देंगे। तो आपको यहाँ पे स्टोरेज वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आप लोग उसको क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे स्टोरेज वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं, फिर उसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। यहाँ पे आपको आप लोग देख सकते हैं, आपको ऐप डाटा कैश टोटल इस तरह का यहाँ पे डिटेल्स आ रही है। और सामने आप लोग देख सकते हैं कि ऐप की यहाँ पे कितनी एमबी है, स्टोरेज इसमें कितना है, तो आप लोग ये सारी जानकारी यहाँ से देख सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे ऊपर की साइड हो या फिर नीचे की साइड हो, क्लियर डाटा और क्लियर कैच का दो ऑप्शन आ रहे होंगे। आप लोग देख पा रहे होंगे नीचे की साइड हमारे यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। फर्स्ट आपको क्लियर डाटा का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सेकंड आपको यहाँ पे क्लियर कैच का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो हम लोग यहाँ से क्लियर डाटा वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। आपको जहाँ पे भी क्लियर डाटा शो हो रहा है आप लोग उस ऑप्शन को क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे मैं क्लियर डाटा वाले ऑप्शन को क्लिक करती हूँ एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ओके करना है। तो आप लोग ओके करेंगे तो आपका फ़ोन का जो स्टोरेज फुल हुआ है वो थोड़ा सा ऐसा क्लीन हो जाएगा। ऐसा करने से आपके पोषण ट्रैकर की जो भी आपके लाभार्थी की जानकारी है वो डिलीट नहीं होती है। इस तरह से आप लोग डाटा क्लियर कीजिएगा एंड उसके बाद आपको बैक जाना है। और ओपन करने के बाद आप लोग यहाँ पे आंगनबाड़ी वर्कर वाले ऑप्शन से लॉगिन करेंगे। उसके बाद आपको इस तरह के ऑप्शन आएंगे, तो यहाँ पे आपको आगे बढ़ते जाना है एंड उसके बाद अपनी भाषा को सिलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ से आप लोग अपना पोषण ट्रैकर लॉगिन कर लेंगे और उसके बाद आप लोग अपने होम पेज पे आ जाइएगा। तो यहाँ पे अब हम अपने लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पे बेनिफिशियरी वाले ऑप्शन में जाना है, आप लोग इसे क्लिक कीजिएगा एंड उसके बाद यहाँ पे आपको जिस भी कैटेगरी में जिस भी लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करना है तो आप लोग उस फोल्डर को ओपन कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमको गर्भवती महिला का रजिस्ट्रेशन करना है, तो आप लोग Pregnant women वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे।
और उसके बाद आप लोग अभी देख पा रहे हो, यहाँ पर अभी हमारी एक गर्भवती महिला पहले से ही रजिस्ट्रेशन की है। तो उसके बाद हमें अब एक नई लाभार्थी को और ऐड करना है। यहाँ पे नीचे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आप लोग इसे क्लिक कीजिएगा। एंड उसके बाद आपके सामने ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो जानकारी मांगी जा रही है आप उसे फिल कीजिएगा, फिर आप लोग अपना फॉर्म सबमिट कीजिएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे लाभार्थी का जो आधार कार्ड के बेस पे नेम है आप लोग उसको यहाँ पे दर्ज करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग नेम इन your language, आपकी लैंग्वेज में कोई उनका नाम है तो आप लोग उसको भी यहाँ पे लिख सकते हैं। यदि नहीं है तो आप लोग जो ऊपर आधार के बेस पे यहाँ पे नेम लिखा हुआ है आप लोग उसी नाम को यहाँ पे दर्ज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जो आपकी गर्भवती महिला है उसका आधार में इस जिस तरह से उसका नेम दर्ज किया है सेम उसी प्रकार से आप लोग उसकी जानकारी को यहाँ पे दर्ज करेंगे। एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पे हस्बैंड नेम दर्ज करेंगे, फिर आपको लाभार्थी का आधार कार्ड दर्ज करना है यानी आधार कार्ड नंबर दर्ज करना है, फिर आपको लाभार्थी का डेट ऑफ बर्थ दर्ज करनी है, फिर लाभार्थी का मोबाइल नंबर दर्ज करना है, फिर आपको लाभार्थी की कैटेगरी यहाँ से सिलेक्ट करनी है। उसके बाद यहाँ पे अल्पसंख्यक है तो आप लोग यस करेंगे, यदि नहीं है तो आप लोग नो करेंगे। फिर वो आपकी फर्स्ट प्रेगनेंसी है लाभार्थी की तो आप लोग यस करेंगे, यदि दूसरी तीसरी चौथी है तो आप लोग नो वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे मिसकैरेज का भी ऑप्शन दिया गया है, तो यदि मिसकैरेज इससे पहले हुआ है तो आप लोग यस नो कर सकते हैं, यदि नहीं हुआ तो आप लोग नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। फिर आपका है एलएमपी लास्ट अंतिम मासिक चक्र का जो यहाँ पे डेट है, आप लोग एलएमपी की डेट को यहाँ पे दर्ज करेंगे। डेट को दर्ज करने के लिए आपको यहाँ पे लास्ट में कैलेंडर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आप लोग यहाँ से कैलेंडर वाले ऑप्शन को क्लिक करके यहाँ से आपको बैक जाना है। आप लोग जो भी डेट पर डेट ऑफ बर्थ का सन है यहाँ से आप लोग बैक होके इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर जैसे आप लोग डेट और सन को सिलेक्ट करेंगे तो नीचे आपको राइट साइड में ओके का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप लोग यहाँ से इसे क्लिक कर लीजिएगा। एंड उसके बाद है रेसिडेंट टैब, तो यहाँ पे वो आपकी परमानेंट लाभार्थी हैं या फिर टेम्परली, तो यहाँ पे आप लोग अस्थाई और स्थायी का जो ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। एंड उसके बाद आपको सबमिट वाला ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, आप लोग सबमिट कीजिएगा। तो चलिए एक बार यहाँ पे सारी जानकारी को फिल करते हैं। तो यहाँ पे हमने सारी जानकारी को फिल कर लिया है। अब यहाँ से नीचे हम अपना फॉर्म को सबमिट करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरह से आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा और उसके बाद आप लोग बैक होके अपने होम पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे हम लोग होम पेज पे आ गए हैं। तो अब आपको कुछ देर तक वेट करना है एंड उसके बाद आप लोग चेक करेंगे। तो पुनः आप लोग अपना बेनिफिशरी ओपन करेंगे, तो आप लोग अपना लाभार्थी चेक करेंगे कि आपका लाभार्थी यहाँ पे शो हो रहा है या नहीं हो रहा है। आप लोग देख सकते हैं अभी जो गर्भवती महिला का फोल्डर है बाहर से आपको एक ही लाभार्थी यहाँ पे शो हो रहा है, जबकि अभी हमने एक लाभार्थी और ऐड कर दिया है, तो यहाँ पे अभी दो संख्या होनी चाहिए। तो अभी हमारा लाभार्थी शो नहीं हो रहा है, तो आप लोग को दोबारा से रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, आप लोग वेट करिएगा।
आपका ये 24 घंटे के अंदर यहाँ पे शो हो जाएगा। तो अभी कुछ देर तक हम पहले वेट करते हैं। आपको एक बार ऊपर यहाँ पे ये ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आप लोग इस ऑप्शन को भी क्लिक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप लोग रिफ्रेश वाला ऑप्शन है, आप लोग इसको क्लिक कीजिएगा। एंड क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि हमने जैसे ऊपर रिफ्रेश वाले ऑप्शन को क्लिक किया तो यहाँ पे लाभार्थी की संख्या शो हो चुकी है। तो आप लोग इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन कीजिएगा। तो अभी हम अंदर से फोल्डर को ओपन करते हैं एंड यहाँ पे अभी एक लाभार्थी शो हो रही है एंड दूसरी लाभार्थी भी आपको यहाँ पे शो हो रही है। रजिस्ट्रेशन करने के साथ साथ यदि आप लोग लाभार्थी का आधार नंबर एंड उसकी जो नेम की स्पेलिंग है उसको सही से मेंशन करते हैं तो आपका लाभार्थी का यहाँ पे आधार वेरीफाई भी पहले ही शो हो रहा है। तो अभी हमने इस लाभार्थी का आधार वेरीफाई नहीं किया है, लेकिन रजिस्ट्रेशन करते वक्त हमने इसकी जानकारी को सही फिल किया था आधार के बीच में, तो यहाँ पे वेरीफाई शो दिखा रहा है। तो चलिए एक बार इसका आधार वेरीफाई चेक करते हैं। यहाँ पे आपको आधार वेरीफाई चेक करने के लिए नेम के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप लोग नेम के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको लाभार्थी का मोबाइल नंबर और आधार नंबर शो होगा। यदि आप लोगों ने मोबाइल नंबर वेरीफाई नहीं किया है तो उसके सामने आपको आपको ग्रीन टिक नहीं दिखाएंगे। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमने लाभार्थी का आधार वेरीफाई नहीं किया, लेकिन रजिस्ट्रेशन करते वक्त यदि आप लोग जानकारी सही से फिल करते हैं आधार के बेस पे तो आपका रजिस्ट्रेशन करते वक्त ही उसका आधार वेरीफाई यहाँ पे ले ले रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन टिक आ गया है, ये आधार वेरीफाई हो चुका है। एंड ऊपर आपको मोबाइल वेरीफाई का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे मोबाइल नंबर है, सामने आपको इसके सामने वेरीफाई का ऑप्शन दिखाई दे रहा है और मोबाइल नंबर के सामने आपको यहाँ पे ग्रीन टिक भी नहीं दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई नहीं हुआ। तो आप लोग सामने मोबाइल नंबर वेरीफाई करने के लिए यहाँ पे सामने वाले वेरीफाई वाला ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपकी लाभार्थी का मोबाइल नंबर शो होगा। यदि आप लोग इस लाभार्थी का मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ से करेक्शन भी कर सकते हैं। यदि आपका ये मोबाइल नंबर सही है तो आप लोग इस मोबाइल नंबर को ही वेरीफाई कर सकते हैं। मोबाइल नंबर वेरीफाई करने के लिए आपको नीचे रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन को क्लिक करना है एंड उसके बाद आपके लाभार्थी के इस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे फिर दर्ज करना है। उसके बाद आपको नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, आप लोग उसको क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल नंबर भी वेरीफाई हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करने के साथ साथ आधार वेरीफाई और मोबाइल नंबर वेरीफाई भी साथ में कर लेना है। तो इस प्रकार से आप लोग का लाभार्थी पोषण ट्रैकर पे शो करेगा। यदि आप लोग का लाभार्थी पोषण ट्रैकर पे शो नहीं हो रहा है तो आपको उसको बार बार रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। आप लोग जितनी बार भी रजिस्ट्रेशन करेंगे, यदि आपका पोषण ट्रैकर उसके बाद कभी अच्छा काम करेगा तो आपका उस लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन उतनी बार वहाँ पे पोषण ट्रैकर पे शो हो जाएगा। सबसे पहले आपको अपना डाटा क्लियर कर लेना है।
पोषण ट्रैकर में यदि आपका डाटा भर जाता है तो इसकी वजह से भी पोषण ट्रैकर में स्पेस नहीं होने के कारण भी आपका कोई भी काम पोषण ट्रैकर में सही से नहीं होता है। तो यहाँ पे आपको एरर की प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए आप लोग सबसे पहले अपना पोषण ट्रैकर का डाटा क्लियर कर लीजिएगा एंड उसके बाद ही आप लोग रजिस्ट्रेशन करिएगा। तो इस प्रकार से आप लोग अपना पोषण ट्रैकर में किसी भी लाभार्थी का न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की जानकारी। उम्मीद करती हूँ आप सभी के लिए ये जानकारी हेल्पफुल रही होगी। यदि वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने स्टाफ में सभी आंगनबाड़ी वर्कर तक। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आप सभी को इसी प्रकार की जानकारी सबसे पहले देखने को मिल पाए। तो चलिए मैं मिलती हूँ आप सभी को एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।